So guys, ready to see my old works? But wait wait wait, मैं आपसे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट कुछ बात आपको बताना चाहता हूँ। एक बार अच्छे से सुन लो, उसके बाद ये देखोगे तो ज़्यादा मज़ा आएगा। So let's start. Hello दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ एक स्ट्रेटजी SHARE करने वाला हूँ जो आज तक मैंने कभी ऐसे SHARE नहीं की है, पर मैं मानता हूँ ये चीज़ मुझे बहुत हेल्प करी थी और काफ़ी इंटरेस्टिंग भी थी, तो इसलिए मैं ये SHARE कर रहा हूँ। आप चाहो तो सेम चीज़ आप भी कर सकते हो इंटरेस्टिंग वे में अपने आर्ट स्किल को इम्प्रूव करने के लिए, खासकर पोर्ट्रेट। तो दोस्तों, शुरुआत में हम हीरो हीरोइन के फ़ोटोज़ खोजते हैं, अलग अलग फेस खोजते हैं, इंटरनेट में हम जाते हैं, अलग अलग रेफरेंस खोजते हैं अपने पोर्ट्रेट को बनाने के लिए, और पोर्ट्रेट को हम बनाने की कोशिश करते हैं। हमें समझ नहीं आता बनाने के बाद कि कहाँ पे गलतियाँ हो रही हैं। शुरू में किसी का भी फेस मैच नहीं करता, खासकर अगर आप फ्री हैंड पोर्ट्रेट ट्राई कर रहे हो। और मैं फ्री हैंड बहुत शुरू से करने की कोशिश करते रहता था, पर पोर्ट्रेट नहीं बनता था, लाइकनेस नहीं आती थी। तो मैंने क्या किया, सबसे पहले मैंने फेसबुक पे एक पेज बनाया, और मैं पहले एक फेसबुक पे मैंने पेज बनाया था जो अभी आप लोगों को पता नहीं होगा क्योंकि वो पेज मैं अभी बंद कर चुका हूँ। आप चाहो तो वो पेज जाके देख सकते हो, वो अभी भी है पर मैं उसको अभी नहीं चलाता हूँ। उस पेज में जब मैं जब वो पेज बनाया तो मैंने क्या किया, लोगों से जो नॉर्मल मेरे फेसबुक में फ्रेंड्स थे, मेरे दोस्त, मेरे रिलेटिव्स और जितने भी मेरे जान पहचान के जो लोग थे, उनको मैंने बोला कि मैं आपकी ड्राइंग बनाऊंगा फ्री में और मैं इसको अपने पेज में अपलोड करूंगा, आप बस इस फोटो को SHARE करना। इससे क्या फ़ायदा हुआ, मुझे मुझे एक फ़ोटो मिल गई जिसको मैं ड्रॉ कर सकूं, एक अलग टाइप का फेस मिल गया, हीरो हीरोइन के अलावा एक नॉर्मल किसी पर्सन का फेस मिल गया। तो इससे फ़ायदा क्या हुआ, मुझे अलग अलग फेस मिले जिसको मैं ड्रॉ कर सकूं। दूसरा फ़ायदा, जब मैं उसको फेसबुक में अपलोड करता था और जिसकी पोर्ट्रेट मैंने बनाई है वो जब उसको SHARE करते थे तो जो लोगों तक वो पहुंचता था तो सबको पता चलता था कि मैं पोर्ट्रेट के तौर पे पोर्ट्रेट बनाता हूं और एज एन आर्टिस्ट मैं आगे बढ़ना चाहता हूं, या फिर ये पैशन के बारे में जो आर्ट मेरा जो पैशन है इसके बारे में लोगों को पता चला। तो फ्री में लोगों तक ये बात पहुंचने लगी, क्योंकि आप अलग अलग जिस इंसान का पोर्ट्रेट बनाओगे, अगर फ्री में बनाओगे तो वो कोशिश करता है कि वो SHARE कर सके। अगर आप उनको बोलोगे कि SHARE कर दो तो वो मना नहीं करेगा, क्योंकि आप फ्री में उनके लिए पोर्ट्रेट बना रहे हो। तीसरा फायदा, क्योंकि आप फ्री बना रहे हो तो कोई क्रिटिसाइज नहीं करता है आपके वर्क को बहुत ज़्यादा, जिसके कारण आप डीमोटिवेट नहीं होते हो। अगर आपके में थोड़ी भी थोड़ी बहुत गलती भी है, अगर आंख नाक थोड़ा बहुत गलत भी हो रहा है, तो सामने वाला ऐसा नहीं बोलेगा कि नहीं यार बिल्कुल गंदा बना है, ऐसा कुछ नहीं बोलेगा, क्योंकि आपने फ्री में बनाया है तो आपको सपोर्ट करता है, वो सामने वाला खुश होता है। हम पैसे लेके जब कमीशन वर्क करते हैं तो सामने वाला बोल सकता है क्योंकि उसके लिए उसने पैसे दिए हैं, बट जब आप फ्री में करते हो तो वो उसको भी अच्छा लगता है और वो आपको सपोर्ट भी करता है, आपको भी अच्छा लगता है कि आपकी काम की तारीफ हो रही है, आपको प्रैक्टिस करने का मौका मिलता है।
चौथी बात, चौथा फ़ायदा जो है वो ये कि अगर आप किसी नॉर्मल आदमी का फेस बनाओगे, किसी नॉर्मल पर्सन का फेस ड्रॉ करोगे और उसमें अगर कुछ गलती होती है, सामने वाला जल्दी से नहीं बताता क्योंकि आप फ्रेम बना रहे हो उसको तो अच्छा ही लगता है, फिर भी आप सामने वाले से पूछ सकते हो और क्योंकि ये उसका चेहरा है वो अच्छे से जज कर पाता है कि हाँ यार मेरे फेस में आँख थोड़ी सी ऐसे लग रही है या वैसे लग रही है। क्योंकि अगर आप हीरो हीरोइन का चेहरा बना के डालोगे तो हर कोई हर किसी को अच्छा ही लगता है, सब तारीफ़ करके चले जाते हैं, आपको गलती समझ नहीं आती। पर आप किसी पर्सन का चेहरा बनाते हो तो आप उसको डायरेक्टली पूछ सकते हो कि इसमें मेरी क्या गलती है, वो बता भी देगा, आप देख भी लोगे कि हाँ ये मेरी गलती है, आप इंप्रूव भी करोगे। तो बहुत सारे फ़ायदे यहाँ पे आपको मिलते हैं, आपको बहुत सारे चेहरे मिलते हैं, आप अपने वर्क को फ्री में प्रमोट कर सकते हो क्योंकि आप लोगों के साथ वो ड्रॉ करोगे तो वो SHARE करने में आपकी हेल्प करेंगे। आपको आ, बहुत ज़्यादा नेगेटिव क्रिटिसिज्म नहीं मिलेगा क्योंकि आप फ्री में बना रहे हो, जिसकी पोर्ट्रेट आप बनाओगे उसको अच्छा ही लगता है। चौथी चीज़, क्योंकि उसका चेहरा है, वो आप वो गलती आप उससे पूछोगे तो वो बता भी सकता है, वो भी एकदम पॉजिटिव मैनर में। तो I hope आपने अभी तक वीडियो को अच्छे से देखा होगा। अब आते हैं इस चीज़ पे जिसके लिए आपने इस वीडियो को क्लिक किया। मैं जानता हूँ कि आप देखना चाहते हो कि मैं कितनी बुरी ड्राइंग करता था। चार पाँच साल पहले की ये ड्राइंग, और सारी ड्राइंग्स मैंने अपने दोस्तों की, सीनियर्स की, जो फेसबुक में फ्रेंड्स थी उनकी, उन सब की बनाई है। ये मेरे कुछ दोस्त हैं, ये मेरा दोस्त है निखिल, एंड ये भी she is also one of my friend. And जो भी मैं दिखा रहा हूँ आपको, मैं सब में जितनी भी मैंने पोर्ट्रेट बनाई थी, मैं ट्राई करता था कि सबको क्विकली बनाऊँ, और जिस पोर्ट्रेट में मुझे बहुत ज़्यादा गलती भी गलती दिखती थी, इतनी ज़्यादा गलत लगती थी कि मैं सामने वाले को भेज भी नहीं सकता था। मुझे लगता था यार सामने वाला देख के इसको मजाक उड़ाएगा, तो उसको मैं दो तीन बार बनाता था। ट्राई करता था कम से कम इतना तो ढंग का बनाऊं कि सामने वाला को ठीक ठाक ही लग जाए। तो आप देख सकते हैं ये भी एक मेरी फ्रेंड है, मैंने ट्राई किया था कि दो तीन बार बना के एटलीस्ट जो फेशियल के फीचर है वो सही जगह पे ले आऊँ। तो आप देख सकते हो कि मैं बिल्कुल भी अच्छा नहीं था पोर्ट्रेट में, और मैंने मैं जब भी कोशिश करता था कि लाइकनेस लाऊं, बिल्कुल वो एक बार में आ जाए ऐसा तो बनता ही नहीं था। ये भी एक मेरा फ्रेंड है, और आ, आप देख सकते हो कि जो पेंसिल की लाइंस है, मैं कोशिश करता था कि दो तीन घंटे में स्ट्रोक्स में कंप्लीट कर दूं, ऐसा बहुत ज़्यादा डिटेल में कभी करने की को, कोशिश ही नहीं करता था। इसलिए मैं आपको बोलते रहता हूं कि स्केच बनाओ ज़्यादा से ज़्यादा, आप जितने पोर्ट्रेट बनाओगे। ये भी एक मेरा दोस्त दोस्त की स्केच है, वो उसको उस समय तो काफ़ी अच्छी लगी थी, पर वो अभी अगर उसको देख रहा होगा तो उसको लगता होगा कि यार क्या ही बनाया था मैंने। देख सकते हो आप कि मैं बिल्कुल भी डिटेल नहीं करता था, फेशियल की फी, फेशियल फीचर्स, आँख नाक मुँह भी सही जगह पे नहीं लग रहे हैं बिल्कुल। तो इसलिए मैं बोलता हूँ कि अगर आप प्रैक्टिस करते रहो तो जल्दी इंप्रूव करोगे, लेकिन अगर आप अभी से ग्रिड मेथड बहुत ज़्यादा इस्तेमाल कर रहे हो और अभी से बहुत ज़्यादा फिनिशिंग डिटेलिंग देने की कोशिश कर रहे हो तो फ्री हैंड में आपको दिक्कत आएगी। इसलिए फ्री हैंड करो, भले ही गलत करो लेकिन ट्राई करो। ये एक मेरी सीनियर हैं, तो इन ये ये जो दीदी हैं इन, इन्होंने मुझे बोला था बनाने, तो मैंने दो तीन बार ट्राई किया क्योंकि एक बार में तो अच्छे से बन ही नहीं रहा था। तो आप देख सकते हो कि जो भी फेस, जो भी वो फ़ोटोज़ भेजते हैं तो मैं ट्राई करता हूँ कि उसको बना सकूँ, क्योंकि अलग अलग एंगल्स में होते हैं। इसमें मैंने ईयर लिख रखा था, ईयर मेंशन किया था, आपको मैं अच्छे से दिखाता हूँ। टू थाउजेंड सिक्सटीन में मैंने बनाया था ये वाला, let me zoom, two thousand sixteen में मैंने बनाया था। सिग्नेचर भी मेरा पहले ऐसा था और अभी सिग्नेचर भी मैंने बदल दिया है। जैसे जैसे इंप्रूव करोगे आपका सिग्नेचर वगैरह भी चेंज करोगे, आपकी क्वालिटी इंप्रूव होगी। आपको स्ट्रोक्स में कम काम करना है, आपको ज़्यादा फिनिशिंग में बहुत ज़्यादा नहीं घुसना है, ज़्यादा से ज़्यादा स्केच करो अभी। तो आप देख सकते हो धीरे धीरे मेरे जो फेशियल फीचर्स थे वो थोड़े बहुत इंप्रूव होने लगे हैं पहले के ड्राइंग के हिसाब से। अभी आप देख रहे हो ये वाली जो ड्राइंग अभी आप देख रहे हो ये थोड़ी बहुत अब इम्प्रूवमेंट वाली चीज़ आप देख रहे हो, आप भी समझ रहे हो कि पहले वर्क से लेके अभी तक थोड़ी बहुत ठीक होने लग गई थी ड्राइंग। तो सेम ईयर में अगर आप बहुत सारे ड्राइंग बना लेते हो, आपको बहुत सारे स्केचेस करने हैं, ये सारे कुछ फ्रेंड्स एंड सीनियर्स के स्केचेस हैं, तो आपको बहुत सारे, और जो पेंसिल मैंने इस्तेमाल किया था वो भी एकदम सिंपल नटराज की पेंसिल थी। एंड ये एक पहली एक गर्ल थी जो फॉरेन की थी और मुझे बहुत अच्छा लगा था कि किसी फॉरेनर ने मुझे स्केच करने के लिए बोला है। और यही मैं कह रहा था कि जो बात है, जो जो आप पोर्ट्रेट बनाते हो ये चीज़ फैलती है इस चीज़ से। तो पहली बार किसी फॉरेनर ने मुझे कहा था तो मुझे उस समय बहुत ज़्यादा खुशी हुई थी। और ये जो पेपर भी है वो जेरॉक्स पेपर, जो नॉर्मल ए फोर साइज का जो जेरॉक्स पेपर आता है, मैंने उस पर सारे ड्राइंग कर कर रखे हैं। पी वी सिंधु, साक्षी मलिक, तो ये भी मैंने कुछ रफ रफली बनाए थे और इसलिए मैंने पेज का नाम स्ट्रोक्स रखा था क्योंकि मैं स्ट्रोक्स में बनाता था जल्दी जल्दी। और ये भी एक फॉरेनर थे जिन्होंने मुझे बोला था बनाने।
हीरो हीरोइन के जो चेहरे हैं या फिर नॉर्मल जो हमें नेट में मिलते हैं वो उस तरीके के चेहरे होते हैं जैसा हम खोजते हैं। लाइटिंग अच्छी होती है और हम चाहते हैं एकदम डिटेल्ड हो, तो हर तरीके का हम अपना तरी अपने तरफ से हम हर क्राइटेरिया उसमें सेट करते हैं कि एच डी हो, लाइट अच्छी हो, एंगल अच्छा हो, सब हम छांट के फ़ोटो खोजते हैं नेट से। बट जब आप सामने वाले पर्सन से फ़ोटो मांगते हो तो वो कोई भी रैंडमली कोई भी फ़ोटो उसके पास होती है वो दे देता है। आप प्रैक्टिस करने की कोशिश करते हो, उसी ड्राइंग को बनाने की कोशिश करते हो जिसने जो फोटो सामने वाले ने दी है। तो एक तो आप ये चीज़ भी सीखते हो कि फ़ोटो कैसी भी हो आपको ट्राई करना है ड्रॉ करने का।
तो I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो, जो चीज़ मैंने आपको आज मैंने आपके साथ SHARE की है। मैं चाहता था कि ये चीज़ मुझे हेल्प की थी तो हो सकता है आपको भी हेल्प करे। अगर आपको ये आइडिया अच्छा लगा हो तो कमेंट बताइएगा, अगर आपके पास कुछ नया आइडिया हो तो भी कमेंट में बताइएगा। जो दूसरे लोग आपका कमेंट पढ़ेंगे उनको आपसे सीखने को मिलेगा। तो आपके पास जो भी आइडिया हो कमेंट में ज़रूर लिखिए, क्योंकि वो बाकी लोगों को हेल्प करती है। तो मिलते हैं अब अगली वीडियो में, तब तक के लिए keep making artwork and thank you so much watching this video.